everyone now we are going to solve the fifth question of exercise 2.6 okay so यह question को देखते हैं क्या दिया है पहले सबसे पहले given में देख लेते हैं ठीक है so it is like Suyash scored 10 marks more in second test ठीक है तो सबसे पहले हमको एक चीज पता चल गया कि यहां पर कौन है कोई Suyash नाम का कोई एक लड़का है जिसने कितना टेस्ट दिया है तो हमको तो अब तक सिर्फ टेस्ट 2 की बात पता है किसकी बात पता है टेस्ट 2 को मैं T2 लिख देता हूं राइट तो T2 में 10 marks ज्यादा स्कॉर किया इसमें कितना प्लस 10 marks ज्यादा लिख सकते हैं ठीक है than the than that of in the first तो जो भी T1 था ठीक है टेस्ट 1 इसमें मान लिजिए जो भी स्कॉर इन्हों ने किया था that was x marks राइट जो भी टेस्ट 1 में स्कॉर किया था उसको मैं क्या बोलूंगा एक्स तो टेस्ट 2 में कितना x से 10 ज्यादा x प्लस 10 स्कॉर कर दिया बराबर है सिंपल था सबसे पहले क्या बोलता है सुयाश स्कॉर्ड 10 marks ज्यादा स्कॉर किया ठीक है फर्स्ट टेस्ट से तो अगर फर्स्ट टेस्ट का जो marks है वह मैंने पकड़ लिया एक्स है तो सेकंड टेस्ट का क्या हो जाएगा एक्स प्लस 10 बराबर है सिंपल मुश्हा पूर और देख द क्या है था फाइव तैम्स दस्ट of the second test right now क्या बोला five times the score of the second test ठीक है तो second test का क्या था score second test का score था यह x plus 10 ठीक है तो five times score of the second test five यह curly bracket का मतलब होता है multiply right to five times the score of the second test is the same is the same बोला मतला is equals to whatever is the same as the square of the score in the first test ठीक है तो जो भी five times था five times the square of the sorry five times the second test जो भी second test था उसका पांच गुना अगर ज्यादा किया जाए तो वो किसको इकुवल था जो first test का score था उसके square को बराबर तो first test का जो score था वो क्या था x जो भी first score था वो क्या था x तो x का square तो यह हमारा condition है ठीक है अभी condition बहुत simple सा था now how we are going to solve it तो सबसे पहले हमको बोलना पड़ेगा let the marks of suyash in first test in first test b x marks ठीक है therefore second test में कितना हो जाएगा therefore the marks of second test will be x plus 10 सही है बराबर अभी क्या था अभी हमारा given condition है अभी condition ने क्या बोला था तो directly लिख दो यहां पर according to given condition according to given condition ठीक है condition की हिसाब से क्या बोला five times the score of second test right five times the score of the second test is equals to or is same then the square of the first test ठीक है जो भी first test का square था वो किसको equal है five times the second test अभी क्या हो जाएगा simple maths calculation 5x plus 50 is equals to x square बराबर है तो अभी इन दोनों को उदर ले लो एक quadratic equation बन जाएगा x square यह plus 5x है इधर जाएगा तो minus 5x और यह plus 50 उदर जाएगा तो minus 50 is equals to zero ठीक है इधर कर लेते हैं तो इधर हमको क्या मिला जो quadratic equation है x square minus 5x minus 50 is equals to zero तो सबसे पहले compare करो देखते हैं क्या यह standard form में है हाँ यह standard form में है तो जैसे पता चल गया यह standard form में है तो क्या करना है सबसे पहले जो x square का coefficient है उसको constant number से multiply किया तो आया क्या minus 50 बराबर माइनस 50 के क्या करने है factors निकालने है दो ऐसे factors जिनको मैं multiply करो तो क्या आना चाहिए और plus और minus करो तो क्या आना चाहिए प्लस और minus करो तो minus 5 आना चाहिए ठीक है और दोनों का difference भी कितना है 5 यह तो मैं लिक देता हूं इधर 5 10s are 50 ना यहीं मिडल साइन कौन से है माइनस वाला है मिडल साइन कौन सा रहा है माइन से मतलब बढ़े वाले नंबर को माइनस साइन दे दिया यह लो माइना साइन और छोटे वाले नंबर को plus sign simple now therefore अभी x square plus 5x minus 10x minus 50 is equals to 0 ठीक है यह दो underline यह दो नो underline उसके बाद क्या बचा इदर x square यहाँ पर common क्या आ जाएगा x common आ जाएगा इदर बचेगा x plus 5 यहाँ पर minus 10 common आ जाएगा क्या बचेगा x plus 5 is equals to 0 ठीक है therefore x plus 5 एक बार लिखूंगा और x minus 10 एक बार लिखूंगा is equals to 0 तो x plus 5 is equals to 0 और x minus 10 is equals to 0 therefore x का इदर वैल्यू माइनस 5 आ रहा है और x का वैल्यू क्या रहा है प्लस 10 आ रहा है simple अच्छा marks कभी भी नेगेटिव में नहीं होते हैं ठीक है तो हम लोग बोल सकते हैं therefore marks cannot be negative बराबर marks cannot be negative therefore x is equals to 10 लिकिन यह x क्या था x था test 1 में score करने वाला marks बराबर है ठीक है therefore अभी test 2 का marks क्या हो जाएगा यहाँ पर आप directly x plus 5 का marks सुरी x plus 10 निकाल लीजिए तो यह second test का marks मिल लाएगा which is nothing but 10 plus 10 मतलब 20 बराबर तो सुयाश का जो marks था किसमें test 1 में यह कितना आया 10 marks आया बराबर और test 2 में जो marks आया था यह कितना आया था 20 marks तो इसको final statement खुद से बना के लिख लोगे तो समझ में आयेगा ठीक है और यह रहा solution पूरा ठीक है क्या करना इसको simple क्या करना था सुयाश का था दो test का marks दिया है ठीक है तो second test का marks किसको equal है square of the first test बराबर है तो कर लिया वह ऐसे condition में convert कर लिया condition में convert करने के बाद मैंने क्या किया उसको एक quadratic equation में convert किया उसके बाद factorization करके मैंने answer निकाल लिया बराबर as simple as that see you in the next lecture ठीक है तिल देन यह पांचो जो numerical है वह आप अच्छे से solve कर लो